क्लास ग्यारहवीं और बारहवीं के बच्चे बिना एग्जाम का पैटर्न जाने हुए एग्जाम की तैयारी करने में लगे हुए हैं तो बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर बदलाव कुछ इस तरीके का है जो बदलाव आपको अपनी प्रिपरेशन के अंदर जरूर जानना चाहिए। थोड़ा सा समय लगेगा, एक बार जान लो सीबीएसई बोर्ड वाले बच्चों कि क्या-क्या बदलाव हुए हैं तुम्हारे पेपर के पैटर्न में। अगर नहीं जाने तो बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। चलो एक बार चेकिंग करते हैं कि नॉर्मली तुम्हारा एक 100 नंबर का पेपर होता है, एक सब्जेक्ट 100 नंबर का होता है नॉर्मली, जनरली ये मानते हो। 80 नंबर का तुम्हारा एग्जाम आता है, 20 नंबर का तुम्हारा प्रोजेक्ट वर्क होता है या फिर इंटरनल असेसमेंट होता है। लेकिन तुम तैयारी करते हो इसकी 80 नंबर के पेपर की। अब इस 80 नंबर के पेपर के अंदर कुछ डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके का है दोस्त कि आजकल पैराग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं। एक पैराग्राफ लिखा होता है, फिर उसके एबीसीडी पार्ट होते हैं, वहां पर आपसे क्वेश्चन पूछे हैं। Case study, source based, image based, photo दिखाई देगी, पिक्चर छाप देंगे, उस पिक्चर के ऊपर तुमसे क्वेश्चन पूछा होगा। असर्शन रीजन के क्वेश्चन आ रहे हैं, असर्शन और रीजन की दो स्टेटमेंट लिखी होती है, एबीसीडी करके आपको ऑप्शन गिवन होते हैं, या फिर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है फॉल्स है, एमसीक्यू क्रिएट हो सकता है। दोस्तों ये वाले क्वेश्चंस, इन सभी क्वेश्चंस को सीबीएसई बोलता है ये कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस हैं। और अब जो तुम 2025 में पेपर दोगे इसकी वेटेज तुम्हारे 80 में से 40 नंबर की होगी। 40 नंबर के 80 में से ऐसे क्वेश्चन आएंगे, तिल मिलाते हुए क्वेश्चंस, समझ रहे हो। इसके लिए तुम्हें कंटेंट को अच्छे से समझना पड़ता है, रट्टे वाली बात नहीं होती। कंटेंट अच्छे से समझोगे तो ऐसे क्वेश्चंस को बिल्कुल सही तरीके से क्रैक कर पाओगे, ठीक है। 16 नंबर के एमसीक्यूज आपसे पूछे जाएंगे डायरेक्ट, सीधे, मतलब टू द टॉपिक एमसीक्यू होंगे, एबीसीडी आपको सही से दिखाई दे रहा होगा, अगर आपको ठीक से पता है तो सही आंसर क्या है, कंफ्यूजन की जरूरत नहीं होगी। और दोस्तों जो शॉर्ट एंड लॉन्ग आंसर्स होते थे वो अब आएंगे 24 मार्क्स के। सर क्या बोल रहे हो भाई? देखो जनरल सी एक बात बताता हूं, 100 नंबर का सब्जेक्ट है आपका, 80 नंबर का अगर तुम पेपर देने जा रहे हो तो सीबीएसई बोर्ड ने बोल दिया है जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे आपके वो 50% हो गए हैं। जो डायरेक्ट एमसीक्यूज आपसे पूछे जाते हैं वो 20% है। 20% मतलब भाई साहब 80 का 20% निकालोगे तो 16 एमसीक्यू बनेंगे सीधे साधे प्यारे से। चलो जी एक पार्ट ये हो गया, ठीक है। और 30% बोला हुआ है लॉन्ग एंड शॉर्ट आंसर्स आएंगे, इसको बोल दो लर्निंग वाले क्वेश्चंस हैं, ये याद करने वाले क्वेश्चंस हैं। अब तुम पूछोगे सर कि ये सब कुछ पहले भी था क्या? नहीं नहीं, ऐसा नहीं था। अरे पहले और अब में बदलाव है भैया। देखो ग्यारहवीं बारहवीं की बात कर रहा हूं, कोई भी स्ट्रीम हो ये फर्क नहीं पड़ता। 2023-24 के अंदर जो कॉम्पिटेंसी फोकस्ड क्वेश्चंस आते थे, यानी जिनकी मैंने स्टार्टिंग में ये वाले क्वेश्चंस, ये वाले क्वेश्चन, इसने इसको इतना ढंग से बताया भी नहीं हुआ, वो पहले 40% आते थे, अब हो गए 50%, 10% के चेंजेस हुए हैं, यानी कुल मिला के 8 नंबर के। अब कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका कोई पेपर 70 नंबर का होता है, 30 नंबर का उनका इंटरनल असेसमेंट हो जाता है, प्रोजेक्ट वगैरह वगैरह हो जाता है, तो वो परसेंटेज के हिसाब से इनको एडजस्ट कर लेना। मैंने 100 नंबर वाले पेपर के हिसाब से बताया जिसमें 80 और 20 की डिवीजन है। पहले भी 20% यानी 16 एमसीक्यूज लप्पू आते थे, अब भी 16 एमसीक्यूज लप्पू आएंगे, इजी आएंगे। पहले तुम्हारे 40% ये लर्निंग वाले होते थे, रटने वाले तुम बोल सकते हो, अब ये 30% हो गए हैं। अब यार अप्रोच समझना, बच्चा बोलेगा सर इसका मतलब अब हमें लर्निंग कम करनी है क्या, क्योंकि लर्निंग वाले तो आ ही नहीं रहे हैं। अरे ऐसा नहीं है, गलत गलत तरीके से इन चीजों का बखान किया गया है। सही बताता हूं, जब तक तुम लर्न नहीं करोगे तब तक तुम इनको कैसे लिखना है नहीं जान पाओगे। और जो ये वाले क्वेश्चन आते हैं ना जनरली, अबे अगर कोई case based, source based, image based question आ रहा है, उसमें एक कॉन्सेप्ट आइडेंटिफाई करना होगा, वो आइडेंटिफाई कर लोगे, उसके बाद लर्निंग बेस्ड चीजें तो जो तुम लिखोगे। फॉर एग्जांपल एक इमेज आई है, इस इमेज को देखकर बताओ कौन सा कॉन्सेप्ट है, तो आप इमेज को देखकर बता दोगे कौन सा कॉन्सेप्ट है, इसका एक ही नंबर होगा। फिर इसके रीजन, कॉजेस कुछ ना कुछ एक्सप्लेन करने के लिए आया होगा, वो भी 2 से 3 से 4 नंबर तक का हो सकता है। भाई लर्निंग तो अभी भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं है कि लर्निंग नहीं करनी है। और लर्निंग इस बात का प्रमाण होती है कि आपको चीजें समझ में आने लगी हैं, समझ आता है तभी तो लर्न हो पाता है। हाँ, रटना बहुत एक रेयर तरीके का एक्सेप्शन है, लेकिन समझदारी की बात यहां करते हैं। तो ओवरऑल आप लोगों को जान लेना पैटर्न, अपने दोस्तों को बता दो कि भाई साहब ये ये बदलाव हो गया है। अगर तुम जानना चाहते हो सर असर्शन रीजन के क्वेश्चन कहां से करें, राजे किसी भी स्ट्रीम में हो, किसी भी सब्जेक्ट में हो, असर्शन रीजन के 2 एमसीक्यू तो कम से कम आ ही रहे हैं, 2 एमसीक्यू यहां से आ रहे हैं, तो कुल मिला के आपके 16 और 4 20 एमसीक्यू तो हो ही गए। कोई बच्चा सोचेगा हाँ हमने तो 20 एमसीक्यू सुने थे, तो 16 आसान है, 4 वाले थोड़े मुश्किल है, और ऊपर नीचे हो सकते हैं, इसमें कोई फर्क नहीं है। असर्शन रीजन की Commerce Wallah by PW पे एक वीडियो है, यूट्यूब पे लिखना असर्शन रीजन Commerce Wallah PW, वहां पर आपको एक वीडियो मिलेगी, 5 से 6 मिनट की वीडियो है। इसके अंदर इसको कैसे सॉल्व करते हैं, कोई भी सब्जेक्ट हो, आपको बहुत आसानी से पता लग जाएगा। बस फिर मेरी तरफ से आपको बहुत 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 थैंक यू सो मच। आप लोगों का प्यार बना रहना चाहिए। कोई भी आपकी रिक्वायरमेंट है दोस्त, कमेंट सेक्शन खाली है, आपकी जो डिमांड है वो सप्लाई करेंगे। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।